प्रोटीन शरीर के टिशूज के निर्माण और रिपेर के साथ ही वाइरल और बैक्टीरियल संक्रमणों से लड़ने के लिए महत्वपूर्ण है प्रतिरक्षा प्रणाली को बूस्ट करने का सबसे अच्छा तरीका है अपनी डाइट में फलो और सबजियों को शामिल करना जो आपके शरीर को प्रोटीन की सही मात्रा में डोस दे सकते हैं एक्सपर्ट्स के अनुसार औस्तन एक व्यक्ति को शरीर के वजन के हिसाब से 0.8 ग्राम प्रोटीन की आवश्यक्ता होती है ये आपके शाररिक गतिविधी, चिकित सास्थिती और शरीर की संरचना के स्तर के अनुसार अलग-अलग हो सकता है अपने प्रोटीन का सेवन बढ़ाने के लिए स्नैकिंग समेत हर भोजन में प्रोटीन युक्त खादे-पदार्थ खाने की कोशिश करें तो ऐसे में हम आपको बताते हैं कि आखिर खाने की किन चीजों में सबसे ज़ादा प्रोटीन होता है प्रोटीन युक्त अंडा सबसे स्वस्थ और सबसे पौश्टिक खादे पदार्थों में से एक है यह आविश्यक विटामिन, खनीज, हेल्दी फैट और आखों की रक्षा करने वाले एंटी आक्सिडेंट से भरपूर होता है इसलिए हमें लगभग रोजाना हमारे आहार में अंडे शामिल करने चाहिए अंडे में काफी अधिक प्रोटीन होता है, लेकिन इसका सफेद भाग लगभग शुद्ध प्रोटीन होता है अखरोट, बादाम और पिस्ते जैसे कुछ ट्राइफ रूट्स को शाम के स्नेक्स के लिए बेस्ट माना जाता है वहिए दिल की बीमारी का खत्रा भी कम कर सकते हैं और ये आपके लिए एक आदर्श ब्रिक्फस्ट भी है लेकिन ड्राइफ रूट्स और बीच में हाई कैलोरीज होती है इसलिए इसकी सीमित मात्रा ही ले शाकाहारियों के लिए मसूर प्रोटीन का एक प्रसिध सोर्स है मसूर ना केवल प्रोटीन जैसे पोशक तत्वोस से भरपूर होता है बलकि खनीजो जैसे फाइबर, फॉलेट, मैंगनीज, आइरन, फोसफोरस, पोटेशियम और B विटामिन से भी भरपूर होता है मसूर में मौजूद प्रोटीन दिल को स्वस्थ बनाए रखने, पाचन में मदद करने और बलड शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है चिकन ब्रिस्ट एक आधर्ष हाई प्रोटीन डाइट ऑप्शन है जिसे आसानी से आपकी डिश में शामिल किया जा सकता है पनीर महत्वपूर्ण, खनीजो और विटामिन से भरपूर होता है और ये आपके स्वास्ति के लिए अच्छा भी है केल्शियम के अलावा पनीर प्रोटीन का भी एक आवश्वस्निय सोर्स है जो मान स्पेशियो को मजबूत करने का काम करता है आम तोर पर ब्रिक्फस्ट के दौरान ओट्स को खाया जाता है ओट्स प्रोटीन का शांदार सोर्स है ये कॉंपलेक्स कार्बो हाइड्रेट में समर्ध होते हैं आप ओट्स को ताजे फल और नट्स जैसे अलग-अलग स्वस्त खादे-पदार्थों के साथ खा सकते हैं तो अपने डाइट में इन चीजों की मदद से प्रोटीन एड़ करें और अपनी इम्मिनिटी को भी मजबूत बनाएं